हेलो दोस्तों, वेलकम टू रूपीज कीचन, आज आप सभी अच्छे होगे, आज रूपीज कीचन में हम बनाने वाले हैं, पेपर जिंजर गार्लिक क्रीवी चिकल, ये रेसिपी उत्रागंड में एक सिटी है, हल्दवानी, वहाँ पे एक रेस्टोरेंट है, ये रेसिपी वहाँ की फेमस डिस है, जो बल्दवानी रेते हैं, वो समझ चुके होंगे कि मैं किस रेस्टोरेंट की बात करी हूं, ये रेसिपी को हम घर पर ही आसान तरीके से बनाएंगे, और इसमें कम से कम इंग्रीडियन्स यूज करके, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो में क्रस्ट करके, हम इसे चिकन को मैरिनेशन में यूज करेंगे, मैंने यहाँ पर आदा केजी करीब चिकन लिया है, अब हम चिकन को मैरिनेट करेंगे, आदा चमच इसमें नमक डालेंगे, और डालेंगे इसमें आदा चमच करीब जो हमने क्रस्ट किया हुआ, काली मेरिनेशन में यही दो चीज़े यूज़ करेंगे यूज और हमें इसे पन्दर से बीस मिल पके लिए मैरिनेशन के लिए रब देना है जब तक क्लिद टेobraव म industry चेंशन कहले सब्सक्रेवब नियूंड कर ले को सब्सक्ति आपको देखिए इस तरह के से हमें इसे बिल्कुल बारी करना है ध्यान रहे हैं इस रेसिपी में हमें जिंजर गार्लिक और प्यास जो है पीस के नहीं डालना है हम इसे फाइनली चॉप्ट करके ही डालेंगे और यह देखे अद्रक भी हमें इस तरह के से चॉप्ट करना है और गार्लिक को भी इस तरीके से finely chopped करके जब हम garlic, ginger और प्यास को डालते हैं इन सबसे chicken की gravy में और अच्छा टेस्ट आता है इन तीनों को मैंने finely chopped कर लिया है अब हम काजू का paste बना लेते हैं इसके लिए यहां पे मैंने 4 हरी मिर्च लिये हैं और 50 ग्राम करीब काजू लिया है और इन दोनों को हम थोड़ा सा पानी डालके अच्छे से grind कर लेंगे एक हमें यहां पे liquid paste बनाना है इसका यह हो गया है grind और आब इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे अब हम इसमें दो बड़े चमस करीब दई आइट करेंगे और दो बड़े चमस करीब इसमें हम क्रीम एट कर देंगे अब हमें इन तीनों को अच्छे से mix कर लेना है इस क्रीम से हम चिकन की gravy बनाएंगे इससे चिकन की gravy थिक और creamy बनती है और टेस्ट तो इतना लाजवाब होता है जिसका जवाब ही नहीं है हमें इसे बहुत अच्छे से mix करना है एक टिक लिक्विट बैटर जैसा बन जाना चाहिए क्योंकि जो क्रीम होता है वो अच्छे से mix नहीं होती है इसलिए हमें इसे separately mix करना है अब हम marinated chicken को पकाएंगे इसके लिए हमें एक पैन में तीन बड़े चमज करीब तेल डालना है और उसे अच्छे से गरम करना है अच्छे से तेल को गरम होने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे marinated chicken इस recipe में हम chicken को अलग इसलिए पका रहे हैं क्योंकि अगर हम chicken को cream के साथ ही cook करेंगे तो आपको पता है chicken को पकने में जादा time लगता है और cream को बनने में जादा time नहीं लगता है इसलिए हम cream को अलग पकाएंगे और chicken को अलग इसे कर लेंगे अच्छे से mix और medium flame में हम 10-15 मिनट कर इसे पकने देंगे इस तरीके से chicken पकने में जादा time नहीं लगता है और chicken का जो taste होता वो काफी अच्छा होता है इस तरीके से पकाने से बीज बीज में हमें कर्ची चलाते रहना है एक बात और है जब भी आप chicken बनाते हैं तो उसे 10-15 मिनट के लिए पहले marination के रहे लख लिए चाहिए उसमें आप कम से कम मसाले डालके ही उसे marinate कर लीजे इससे क्या होता है कि chicken आदा जो है marination में ही पक जाता है और आप जब इसे cook करते हैं तो इसमें जादा time नहीं लगता है और यह जल्दी पक जाता है और taste भी काफी अच्छा आता है चिकन जो है पक चुका है अब हम इसे side में रख लेंगे और रखना है हमें एक pan और उसमें डालेंगे हम थोड़ा सा तेल डालना है बाकी हम oil जो है जो पका हुआ चिकन है उसमें से ही निकालेंगे चलो पहले हम जो पका हुआ चिकन है उससे हम oil निकाल लेते हैं यह देखे पर मैं यहां पर अलग से बना रही हूं अब इस में डालेंगे हम थोड़ा सा बटर और इससे अच्छे से मैल्ट कर लेंगे हमी फ्लेम को लो ही रखना है अभी अब इसमें हम डाल देंगे आदयचमज तरीब जीरा और इसको हलका सा ब्राउन होने देंगे जीरा खलका ब्राउन हो चुका है अब इसमें हम गरम मसाले एड़ करेंगे तेज पत्ता प्रोटी लाइची बड़ी लाइची और दाल चीनी बस होल गरम मसालों में हम इतने ही डालेंगे अब डाल देंगे हम इसमें बारिक कटा हुआ प्याज अब प्याज को कर लेंगे अच्छे से मिक्स और हम इसे लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करना है फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और अच्छे से इसे लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे जब भी आप इस रेसिपी को ट्राई करें तो एक बात का जरूर ब्यान दे क तो आपने इसमें बारिक काटके ही प्याज और जिंजर गार्लिक डालना है इसमें पेस्ट हम बिल्कुल नहीं यूज करेंगे पेस्ट डालने से क्या होता है ग्रेवी का टेस्ट जो है तोड़ा अलग हो जाएगा प्याज हल्का ब्राउन हो चुका है अब इसमें डाल मिक्स करके थोड़ी तेर के लिए अच्छे से हम इसे पका लेंगे जिंजर गारली को अच्छे से पकने के बाद अब इसमें हम डालेंगे क्रीम जो हमने तीनों को मिक्स करके बनाई थी वो डाल देंगे अच्छे से और इसे कर देना अच्छे से मिक्स और थोड़ी दिर के लिए हम क्रीम को अच्छे से पका लेंगे एक बात का ध्यान रहे जब हम क्रीम पका रहे हैं उस समय हमें कर्ची चलाते रहना है और दीरे दीरे से पकने देना है इसमें जो हमने क्रीम का जो पेश्ट डाला था हमें उसी तरीके से ही हमें इसमें डालना है हम उसको अलग-अलग करके नहीं डाल सकते हैं क्योंकि हम अलग-अलग करके डालेंगे तो क्रीम का टेक्ट्छर है वह उतना अच्छा नहीं बनेगा इसलिए हमें इसे सेपरेटले ही je mix करके डालना है देखिए क्रीम का color change हो चुका है इसका मतलब क्रीम जो है पक चुकी है अब इसमें डाल देंगे हम जो हमने फ्राइ किया था चिकन उसको डाल देंगे और हमें कर देना इसको अच्छे से मिक्स क्रीम को अच्छे से हम चिकन के साथ मिक्स करना है उसके बाद ही हम इसमें मसाले एड़ करेंगे मसालों में हमें एड करना है आदे चमज करीब हम इसमें डालेंगे नमक और एक चमज करीब इसमें डालेंगे धनिया पौडर और डालेंगे हम इसमें आदे चमज गरम मसाला बस अब इसे कर देंगे अच्छे से मिक्स मसालों में हम यही तीन डालेंगे इसके अलावा और इस मसाला, क्रीम, चिकन, तीन होई अच्छे से बिख्स हो गया है, अब इसमें हम लगा देंगे धकन, और फ्लेम को करना है लो, और थोड़ी देर के लिए इसे हम पका लेंगे चिकन को आलमोस्ट दस मिनट हो चुके हैं, अब हम चिकन को देख लेते हैं, चिकन तो अल्डेडी हमने पहले पका चुके थे, पर लेकिन हम क्रीम के साथ इसे थोड़ी देर के लिए पकाते हैं अब ग्रेवी को थोड़ा सा ज्यादा करने के लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे अगर आपको ऐसी ही थिक ग्रेवी चाहिए तो आप पानी एड़ ना करें अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए हाई फ्लेम में इसे पका लेंगे तिकन रेडी है अब इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे दो बड़ी हरी मिर्च ऐसे एक तोड़ा सा गार्ली इसके लिए और इसमें डालेंगे हम करस्क किया हुआ उपर से काली मिर्च ये देखिए पेपर जिंजर गार्ली क्रीमी चिकन रेडी है आप देख रहे हैं इसका ग्रेवी और इसका कलर कितना अच्छा दिख रहा है और ये खाने में भी काफी टेस्टी होती है अब मैं इसको एक बाउल में निकाल के दिखाती हूँ ये देखिए इसके पीसे और इसकी ग्रेवी कितनी अच्छी दिख रही है और इसका टेक्सर भी काफी अच्छा आया है और ये काफी अच्छे से भी पका हुआ है इस रेस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूली थेंक्स पॉर वाचिंग